जय हिंद दोस्तों, चलिए दोस्तों बात करते हैं इस एक और क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में एग्जामिनर ने कहा if the radius of a circle increase by 29% its area increase by how much percent. यानी कि एग्जामिनर ने क्या कहा कि अगर एक सर्कल है उसकी अगर रेडियस 100 है तो रेडियस बढ़ के 129 हो जाती है, 129। कहता है कि इसका ना अगर एरिया निकाला जाए तो एरिया में कितने परसेंट का इंक्रीमेंट होगा। तो पहले तो हमें पता होना चाहिए कि एरिया ऑफ सर्कल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर, यानी कि पाई तो इधर भी होगा इधर भी होगा, कट जाएगा तो इसका मतलब आर का स्क्वायर। तो इसका मतलब है इसका अगर मैं स्क्वायर करूंगा तो इसका एरिया आ जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा 10,000। इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो 129 और ये 129, तो नाइन नाइन ज़ा एट्टी वन हो जाएगा, बारह बारह एक सौ चवालीस हो जाएगा आपका। तो बारह निम्मा एक सौ आठ गुना में दो, तो ये दो सोलह, तो ये टू वन सिक्स, इसको जोड़ देंगे तो वन आठ छः चौदह, पाँच और एक छः, छः और एक, यानी कि 16641, ये इसका एरिया हो जाएगा। यानी कि पहले एरिया कितना है 10,000 था, अब बढ़कर इतना हो गया। बताना है कितने परसेंट की बढ़ोतरी, तो इन दोनों का डिफरेंस करेंगे तो डिफरेंस आएगा 6641 अपॉन में जहाँ से बढ़ना शुरू किया उसको नीचे रखेंगे बेस वैल्यू को 10,000 इंटू में 100 से मल्टीप्लाई करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे, इन दोनों कट करेंगे तो ये हो जाएगा 66.41%। यानी कि ऑप्शन जो इसमें डी होगा वही इस क्वेश्चन का करेक्ट होगा। एक बार फिर देख लेते हैं। इसने कहा एरिया ऑफ सर्कल बताना है कितने परसेंट इंक्रीज हुआ यदि रेडियस 29% बढ़ जाती है। तो मैंने माना कि रेडियस 100 थी तो बढ़कर कितने की 129 हो जाएगी। अब अगर मैं इसका एरिया निकालूं तो मुझे रेडियस का स्क्वायर करना पड़ेगा और इस वाली रेडियस का स्क्वायर करना, दोनों का स्क्वायर करूंगा तो इसका मेरे पास आएगा one six four, one six six four one आएगा और इसका 10,000 आएगा। तो 10,000 से जो एरिया हो गया वो 16641 हो गया, यानी दोनों का डिफरेंस निकालूंगा तो 6641 अपॉन में 10,000 इंटू में 100 करूंगा तो मेरे पास बढ़ा हुआ एरिया आ जाएगा। यानी कि ऑप्शन जो डी होगा वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। आई होप आप सभी के क्वेश्चन समझ में आएगा। जय हिंद, जय भारत।